दोस्तों आजकल हमने कमन प्रॉब्लम को देखा है उच्छोते हैं, तो बहुत सारे बच्चे यह शिकायत करते हैं, कि हमेसा पढ़ाई करते टाइम नहीं है, अब देखिए पढ़ाई करते टाइम नहीं दाना एक कमन चीज है, अब इसको आप मैनिक जरूर कर सकते हैं, आज हम बात करने वाले हैं, हम यही देखने वाले हैं, कि अगर आप स्टडी कर रहे हैं, उस टाइम पिए के आप अपनी जो स्वीपिंग टाइम हो, इसको कैसे मेनेज कर सकते हैं, मैं आपसे बड़ी-बड़ी बाते नहीं करूँआ, कि अगर आप प्रपेशन कर रहे हो, तो आ मेची खालो, अगर आप प्रपेशन कर रहे हो, तो अपने माबाप का चेहरा याद कर लो, या कुछ ऐसी बाते नहीं कर रहे हैं, जो बहुत जौदा आपको एक्साइट कर दें, मोटिवेट कर रहे हैं, हम आप कॉमन सी बात करें, जिसको देखते हैं, बैसे को देखते हैं करें होती हैं, अपने आपको अगर आप टरीट कर रहे हैं, अपना बॉडी को आप टरीट तो वह अपने आपको जो आप गॉत इखते हैं, बमशीन नहीं, आइज हिमन टरीट कर। आप देखिए, फॉर एग्जाम्पल देखिए, जी डिपाइंड करता है हुमेन कोई, किसी इंसान पो जो टाइम होता है सोने का वो 6 आर लगता है, किसी को 7 आर, किसी को 8 आर ये बॉडि के डिपाइंड करता है कि आपके बॉडि किस तरीके से वर करें, बट मिनिममम 6 आप तो आपको लेना चाहिए, अगर आप minimum 6 सार अगर स्टडी के नहीं दोगे, तो आपकी body के साथ आप सही नहीं करना उसके बाद अगर नमबर हुपते बाद करों, तो आप अगर चब लिच चब के स्टडी करना, तो आपने स्टडी टेबल के पर माथ दोगें, क्योंकि स्टडी ट बड़ी जल्दी टायर होगी है, विकल कॉमन सब एक तरीका है, आपने टेविल पर बैठिये और अराम से बैठके सारा स्टाफ रखके आपने ते लिए पढ़ाईगा, नमबर थ्री पर अगर हम बात करें तो वो है मून नापिंग, देखिए आप जब भी लंच लें, लंच क एक पर्टिकुलर सक्षन बनाए जहां पर आप ले सकते हों और उस नाप के बाद आप पुरा रिफरेश हो जाते हो, इसनिए किसी भी स्टूडेंट के लिए एक बहुत इंपॉर्टन चीज होती है, तो वो नाप ज़रूर ले दिन की, इसने एक चीज़ का ज़रूर ध्या कब हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चाहिए, ने स्टूडेंट क्यों कमफोर्टेबल ही होते हैं, नाप लेजए आप, बहुत अच्छा है नाप लेना, बड़ आपको सिर्फ 15-30 मिनिट ये नाप लेना है जो कि लंच के बाद में, अगर हम बात करें, जब भी आप चु करने में टाइम लगा लेता है, आपकी पूरी बॉड़ी वहीं वर्थ करते हैं इस टाइम पे, अगर आप जोना खाना खाना है, और फिर जो माई है, वो मैसेज करता है पूरी बॉड़ी को, कि वो नीदे रेस्ट, तो उसको उस रेस्ट से हटाने के लिए, आपको खाना कम कानी कॉन्टिट्टी में खाना चाही है, तो थोगा कानी कानी तो यह बार बार लेक्षडbeiten, वो ठीक रहेगा,As comeampir भूगार में फूरा खाना में, बेटर यह है किका कमकम खाना का ए, एक और यह बार में, जौदा खाना में क्या है, शूंकि इससे बोड़ी बहुत जाना लाइजी हो जाती है और जितना हो सके water consume करके रहे है पानी कूछा बिल्कुल ऐसे आपकी body को active रहना चलिए देखिये होता क्या है mostly जब भी आप study table पर जाते है तो आपका आपके eyes यह दो चीज़े काम करता है और आपके eyes यह दो चीज़े काम करता है बाकी जो पूरी body यह वह assess mode में चले जाता है अब उससे होता ही है कि body को यह message आता है कि हम सिर्फ दो चीज़े काम कर रहे हैं बाकी चीज़े active नहीं है तो एक तरीके से laziness आना स्टार्ट हो जाता है तो उस laziness को रोपने के लिए आपको further activity भी करना होती है जिसे आप फूर आर्स तक continuous भी पड़ गए फिर आपने चलना स्टार्ट कर दिया या कुछ दूसरा moment, hands moment कर करना स्टार्ट कर दिया इससे आपके जो दूसरे body parts से वह भी active हो जाएंगे जब वह active होगी तो पूरी body active होगी जिससे आपके mind को लगेगा कि आप properly सभी दिगास से पूरी body active है और आपको work के ज़ड़ है इससे mind proactive हो जाएगा और जादा active हो जाएगा जिससे आपको बहु आपका जो पूरी need and clean होगा है तो उसमें जो cleaning less होता है और सफाई जो बहुत ज़्यादा important factor होती है किसी भी बच्चे की study के time last जो सबसे important factor है किसी भी journey के में अगर आप study कर रहे है अपने life के अंदर को भी कर रहे है कि आप अपने target को याद रखिए आपने aim को याद आपके लिए वजा क्या है अगर आप उसको देहान लगोगे उसको हमेशा माहिम के अंदर रखिए तो ये body भी आपको बार बार push करेंगी तो पढ़ाई के वक्त mean तो आएगी उसको अपने time से लिजिए और पढ़ते रहे है और आगे बढ़ते रहे है और आगे बढ़ते सकत करके अदरू आपके तो आपके लुड़ते रहे है बढ़ते तो आपके से रहे रहे हैं गया है और विजैए झाल झाल